नमस्कार, मैं हूँ प्रग्या, बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है आज है 28 जन्वरी दिन सनिवार खबरों के उड़ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर BPSC एर सट्वी प्रिलिम्स परिक्षा के लिए आहाँ चारी होगा एडमिट कार रितीस काबिनेक की बैठक में कुल 21 एजेंडो पर लगी मुहर फिल्म सुटिंग से लौट कर पंकस्त्रे पार्थी गाउं में कडेंगे ये काम इंडिया नेल्वे ने डिवलप किया एक नया सिस्टम अंडर 19 विस्व कब के फाइनल में पहुंची टीम इंडिया अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 वरी खबरों के ओर विस्तार से ग्रीम मंत्राले ने 1675 रिक्तियों के लिए भरती अधिसूशना जारी किया ग्रीम मंत्राले ने सिक्यूरिटी असिस्टेंट, एक्जेक्यूटिव और मल्टी टास्किंग स्टाफ के कुल मिला कर 1675 रिक्त पदों पर भरती के लिए रिक्रूट्मेंट नोटिफिकेशन जारी किया है इस पद के लिए अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात की जाये तो कैंडिडेट को दसवी पास होना आनिवार है ओनलाइन अप्लाई करने की अंतिम तारी 17 फरवरी 2023 तक है विस्तर जानकारी के लिए आप ओफिसियल वेबसाइट mha.gov.in पर जाकर चेक कर सकते हैं आपकी जानकारी के लिए बता देए कि इन पदों के लिए सिलेक्शन, डॉक्यूमेंट, वेरिफिकेशन और मिर्ट के आधार पर किया जाएगा निदीज काबिनेट की बैठक में कुल 21 एजेंडो पर लगी मोहर बीते दिन मुख्यमंतरी निदीज कुमार की अध्यक्सता में चल रही काबिनेट, बैठक में उद्योग विभाग, नकर विकास, एवं आवास विभाग, पत नर्मान विभाग, वित विभाग, सिक्षा विभाग, स्वास्ते विभाग, सामाने प्रशासन विभाग, समीत अन्य विभागों को मिला करकुल 21 एजेंडो पर मुहर लगाई गई जिसमें 2022 थे इसके वीतिय वर्ष के लिए पटना के कदम कुआ इस्थित महिला चर्खा समीती को 2 करोर रुपे के अनुदान की स्विक्रिती दी गई है। संपर्क विभाग में निमनवर की सूचना लिपिक के 18 पदो के श्रीजन को मंजूरी दे दी है। इसके अलावा भी नितीज काबिनेट की बैटक में कई एजेंडो पर मुहर लगाई गई। आधिकारिक वेबसाइट bpse.gov.in पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दे किस परिक्षा का आयो जन 12 फरवरी 2023 को किया जा रहा है। जिसका समय दो पहड 12 बजे से 2 बजे के बीच है। इस परिक्षा के लिए राचे के 38 जिलो के 805 केंद्रों पर होगा। इसके साथ इस बार की परिक्षा में 150 प्रश्णों पर एक जैसी मार्किंग लागू की जाएगी। हारी परेटन ने आज हम बात करेंगे वाड थाइ मौनेश्टरी के बारे में मौनेश्टरी के अंदर आपको बुद्ध भगवान जी की बहुत सुन्धर धातु की प्रतीमा देखने के लिए मिलती ХХ मौनेस्ट्री के पीछे तरफ ताला आप देखने के लिए मिलते हैं बोध गया में और भी बहुत सारी मौनेस्ट्री और बहुत मंदिर देखने के लिए मिलते हैं यहाँ पर आपको भुटान मौनेस्ट्री, सिक्के मंदिर, जैपनीज मंदिर, कमबोडिया मौनेस्ट्री, च पंकस्त्रिपार्टी अपनी पत्री और अपने बेटा बेटी के साथ अपने पैत्रिक गाउं गोपाल गंज के बेलसन पहुचे और वहां रुद्रम महायक में शामिल हुए इसके बाद वे अपनी फिल्म के सुटिंग के लिए दिल्ली रवाना हुए वहीं फिल्म सुटिंग से लोटने के बाद इस बार पंकस्त्रिपार्टी अपने गाउं में कहीं मत्वपुर्ण काम करने वाले हैं। बिहार का सबसे बड़ा नित्र अस्पताल मिलने वाला है बतादी की पटना के IGIMS में प्रधान मंतरी स्वास्त सेवा योजना के तहट 162 करोर रुपे की लागत से बिहार का सबसे बड़ा नित्र अस्पताल खुनने जा रहा है मालुम हो कि IGIMS में 366 संस्थान के रूप में विक्सित करने का प्रोजेक्ट साल 2012 में प्रसूत किया गया था वहीं अब उमीद की जा रही है कि इस इस्पताल का निर्मान आने वाले 5-6 महीने में पूरा कर लिया जाएगा IGIMS के सूप्रीटेंडेंट मनीश मंडल के दोरा दी गई जानकारी के नुसार इस इस्पताल में एक से बढ़ कर एक अत्याधुनिक मशीन लगाए जाएंगे इसके साथ ही पूरी इस्पताल में लगभगबती सूपर स्पेशलिटी एवाम स्पेशलिटी डॉक्टर होंगे बता दे किस इस्पताल में 175 बेट होंगे और भवन में 7 ओपरिशन ठीयेटर होंगे और साथ ही 24 घंट इमरजेंसी सेवा भी उपलब्ध होगी पियम मोधी ने परिच्छा पे चरचा में चात्रों को दिये ये टिप्स अन्होंने कहा कि जब स्टुडेंट्स मुझे लिखते हैं और सलाह मांगते हैं तो मुझे खुशी मिलती है और यह जानकारी मिलती है कि देश का युवामन क्या सोचता है अगर परिवार में social status को लेकर अपने बच्चों से अपेक्चाएं हैं तो ऐसे में parents को बच्चों पर दवाब नहीं देना चाहिए वहीं बच्चों की कोशिश होनी चाहिए कि वे अपने parents की अपेक्चाओं पर खड़े उतरे अगर बच्चे activity पर focus करते हैं तो वो दवाव से बाहर आ सकते हैं उन्होंने कहा कि बच्चों को time management के प्रती भी जागरुक होना चाहिए और सीखना चाहिए कि कैसे सभी subjects के लिए time management करना चाहिए बच्चे खुद को संगीत खासकर classical गीतों की दुनिया में सारदासना बहुत ही सम्मानित नाम है इन्होंने मैथली बजिका भोजपूरी के लावे हिंदी गीत का है मैंने प्यार किया हम आपके है कौन तथा गैंक्स ओफ वौसेपूर जैसी फिल्मों में इनके द्वारा गाई गीत काफी प्रचलत हुए है इनके गाई गीतों के कैसेट संगीत बाजार में सहस्ता से उपलब्ध है इन्हें कई पुरुषकार से समालित किया जा चुका है जिसमें से 1987 में बिहार गौडव, 1988 में भोजपूरी कोकिला व बिहार रत्न, 1991 में पदम श्री पुरुषकार, 2001 में संगीत नाटक अकादमी पुरुषकार, 2005 में देवो अहल्या सम्मान, 2015 में बिहार सरकार द्वारा सिन्यात्रा पुरुषकार और 2018 में पदम भुशन सुतंता दिवस पर अपने गायन की प्रस्तुती दी थी 15 जुन तक सभी प्रक्रियां पूरी कर ली जाएंगे, इसके बाद किसी भी हाल में 15 जुलाई तक सतर दो हजार तेईस पचीस में नामांकन का प्रक्रिया शंपन करा लिया जाएगा हाला कि राचे अस्तर ये परिच्छा का सेड्यूल फरवरी माह के प्रथम सब्ताह तक जारी कर दिया जाएगा मुकाबले में भारतिये टीम ने न्यूजिलैंड को एक तरफा अंदाज में हडा कर फाइनल में प्रवेस कर लिया है सिफाली वर्मा की अगवाई वाली भारतिये टीम ने न्यूजिलैंड को आठ विक्टो से हडा दिया परशवी चोपडा ने सबसे उम्दा गेंदवाजी करते वे तीन विगट चटकाएं वहीं टीटर सद्धू, मनत कश्यप, कप्तान सफाली वर्मा और अर्चना देवी ने एक एक विगट हासिल के सफाली वर्मा ने अपने कोटे के 4 ओपरो में सिर्फ 7 रन खर्च किये थे 108 रनों को लक्षिको भारतिय टीम ने स्वेता सेरावत की सांदार बल्लेबाजी की बदौलत 34 गेंद रहते हासल कर लिया स्वेता ने 45 गेंदों पर 10 चौकों के साथ नाबाद 61 रन बनाए दिन चर्वने के साथ ही लोगों को होने लगा गर्मी का हैसास पिहार में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है बदलते हालात के बीच में इन दिनों अब दिन में लोगों को गर्मी का हैसास होने लगा है विभाग की माने तो अगले पांस दिनों तक प्रदीश में सीत लहर और बारिज के संभावना न के बड़ाबर है विभाग ने अभी बताया है कि रात के तापमान में कोई बड़ा बदलाव न के बड़ाबर होने वाला है मही राचे के सभी जिलों में नियुंतम तापमान 10 तिगरी से उपर बना हुआ है उत्तर बिहार में तो फिर भी थोड़ी बहुत ठंड का हैसास हो रहा है तक्षिन बिहार के कुछ जिलों में दिन के तापमान में काफी बरहोती दर्ज की गई धूप होने से ठंड का असर दोपहर में बिलकुल न के बड़ाबर रह गया है और अंगाबाद और रोहताश में तो अधिक्तम तापमान 30 डिगरी से जादा हो गया है आज से अगले चार दिनों तक बंद रहेगा बैंक अगर आप भी बैंक से जुरा कोई काम करने की सोच रहे है तो यह खबर आपके लिए है बता दे कि आज से चार दिनों के लिए बैंक बंद रहेंगे तरसल 28 जनवरी को 4 सनीवार और 29 जनवरी को रविवार और 30 और 31 जनवरी को 6 सुतरी मांगों को लेकर बैंक कर्मी हरताल पर रहेंगे इन 6 सुतरी मांगों में बैंक कर्मियों की मांग है कि बैंकिंग काम काज को 5 दिन किया जाए पिंसन को अब्रेट किया जाए NPS को खतन कर दिया जाए वेतन में बरहुतरी के लिए बाचीत की जाए और साथ ही सभी कैटरों में भरती प्रक्रिया जल से जल पूरी की जाए यही वज़ा है कि इन चार दिनों में बैंक बंद रहेंगे ऐसे स्थिती में लोगों को काफी परिशानी का सामना करना पर सकता है लेकिन स्पीच पैंकों के द्वारा ऑनलाइन से बाचीत है करवाई करते वे भारी मातरा में सराब जब्त किया गया बता दे कि सराब तसकरों के दोरा मिनी ट्रक में तहखाना में अंगरी जी सराब को छुपा कर ले जाया जा रहा था मौके पर थाना पुलिस और ARTF की टीम के दौरा जांच परताल करते वे 8 पीम फ्रूटी पैक 42 कार्टन अंग्रीजी सराव और 40 पीस बैलेंडर प्राइड अंग्रीजी सराव जबत किया गया है जिसकी कीमत 2 लाक रुपे बताई चारी है फिल हाल इस मामले पर प्रात्मी की द उच रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है बतादे कि इलेक्ट्रिक वहान खरीदने पर किंदर सरकार और राजे सरकार के दौरा सबसिडी दी जा रही है इसके साथ ही सरकार के दौरा स्मार्ट सिटी पर योजना के अंतरगत स्मार्ट पार्किंग के तहट इलेक्रिक वहान केके पाठक ने DMSP के साथ की बैठक पीते दिन मोतिहारी में मध निशेद विभाग के अपर मुखे सचीव के केके पाठक द्वारा राधा कृष्ण भवन में DMSP उत्पाद अधिचक सहित सभी SDO, SDPO और ड्रग इंस्पेक्टर के साथ बैठक की गई जिसमें उन्होंने सरा बंदी कानून को सफल बनाने वाले सभी बिंदों पर चर्चा की और साथ उन्होंने कहीं एजेंडों पर विस्तृत चर्चा भी किया जिसमें उक्टूबर, नवंबर एवं दिसम्बर महा में उत्पाद विभाग द्वारा गिरफ्तारी की समिच्छा, उक्टूबर, नवंबर एवं दिसम्बर महा में पुलिस उत्पाद विभाग द्वारा गारिया जब की, कितने विदेशी शराब जब किये गए, कितने व इसके लिए सामाने प्रिशासन विभाग के दोरा दिये गए नर्देश के बाद पुलिस मुख्याया ले अधिकारियों के प्रमोशन के संबंधी प्रक्रिया को शुरू कर दी गई है बता दे कि मुख्याले के दोरा सभी पुलिस प्दाधिकारियों की सेवा पुस्तिका को अ पाहिनी के DG, अपर पुलिस, महानिदेशक और अपराद इकाई बिहार के सभी प्रभावों के प्रमुख रेंज, IG, DIG और SSP, SP को पत्र जारी किया गया है। इसे वेटिंग टिकेट 5-6 फीजदी कम हो जाएंगे और लोगों को कनफर्म टिकेट मिल सकेगा, रेलवे के दोरा इस सिस्टम को एक बार सफलता पुर्वक परिक्षन किया जा चुका है। अगर कोई बात है तो उन्हें हमसे कहना चाहिए उनको कहने का पूरा अधिकार है। उन्हें कहा कि जेडियों के दोरा ही उन्हें राजसभा और विधान परिशत में भेजा गया है। फिर भी उनके दोरा दिये जा रहे है इस बयान को सुनकर हमको आश्चरे होता है। नितीश कुमार ने कहा कि जोग अपनी पॉर्टी के बातों को भीतर ही रखे। मुख्यमंतरी KCR ने बुलाया CM नितीश समेत इन नताओं को। पिसले दिनों जब KCR के दोरा अपनी पॉर्टी की घोशना में तमाम विपक्षी दलों को बुलाया था लेकिन बिहार के मुख्यमंत्री और उपमुख्यमंत्री को नहीं ऐसे में राजनितिक गलियारों में कई कयास लगाय जाने लगे थे लेकिन बता दे कि केसीयार के द्वारा आने वाले सत्रफ फरवरी को नया सचेवाले का उधगाटन किया जा रहा है और साथ ही एक पब्लिक मिटिंग भी की जा रही है जिसमें मुख्यमंत्री रितीसकुमार, उपमुख्यमंत्री तेश्रियादव और जेडियू के राश्ट्री अध्यक्स ललन सिंग को भी आमंत्रत किया गया है हाला कि इस कारिक्रम में मुख्यमंत्री तेश्रियादव और जेडियू के राश्ट्री अध्यक्स ललन सिंग इस कारिक्रम में शामिन होंगे उपिंदर कुश्वाहा की मांगों को मिला चिराग पासवान का साथ उपिंदर कुश्वाहा जो जेडियू में अपनी हिसेदारी मांग रहे हैं बिल्कुश सही कह रहे हैं भारत के तिहास में आज की तारीक है बेहत खास पश्चिम बंगान में कलकता मेडिकल कॉलिज के ठास और 35 में सुरू हुआ चौधरी रहमत अली खान ने 1933 में मुसलिम लीक की मांग के तहट बनने वाले अलग राश्टर के लिए पाकस्तान का नाम सुझाया हीरा लाल कानिया ने 1950 में उच्तम नायाले के मुख्य नायधीश का पद संभाला हम्टी घरियों की पहली फैक्टरी उनी सो 61 में बैंगलूरू में शुरुकी कई भारत के पुर्वप्रधान मंतरी राजीव गांधी हत्या कांड में 26 अभियक्तों को भारत में पहली बार 28 जन्वरी साल 1999 को संरक्षित भ्रून से मेमनी का जन हुआ भारत ने 28 जन्वरी साल 2000 को अंडर 19 के युवा वर्ल्ड कप ट्रिकेट के फाइनल में श्री लंका को बुरी तरह हडाया पंजाब के श्री के नाम से मशूर और भारतिय सुतंता संग्राम के नेता लाला लाजपतराय का पंजाब में जन्म 1865 में हुआ भारतिय सेना के पहले भारतिय सिनाध्यक्च फिल्ड मार्सल के एम करियपपा का जन्म 1899 में हुआ 28 जन्वरी को डेटा सनक्षन दिवस के इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे आर्मी बैटल कैजूल्टीज वेलफेर फंट के बारे में दरसल पी आईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि एक सोशल मीडिया पोस्ट में दावा किया चारा है कि रक्षा मंत्राले दौरा स्थापित आर्मी बैटल कैजूल्टीज वेलफियर फंड में आम नागरिक दिये गए, बैंक खाते पर अपना मौदरिक युगदान दे सकते हैं, प्याईबी ने अपनी टूइट में आगे लिखा है कि यह जानकारी सही है बजट से पहले शेर बाजार में हाहकार, एक फरवरी को बजट सतर पेश होने वाला है, ऐसे में इसे पहले शेर बाजार में हाहकार मचा हुआ है बता दे कि काडोबाडी दो दिनों में संसक्स गिरावट के साथ बंद हुआ मालुम हो कि बुदवार को बाजार दवाव में था इस दिन संसक्स 774 अंक या 1.27 फीजदी लुढग गया वहीं निफ्टी भी 226.35 अंक यानी 1.25 प्रतीशत की गिरावट के साथ बंद हुई इसके बाद गुरुबार को गंतंतर दिवस की वजह से बाजार बंद रहा वहीं बीते दिन यानी शुक्रवार को भी गिरावट का ये सिलसला जारी रहा अस दिन संसक्स 844.16 अंक या 1.45 प्रतीशत लुढग कर 69,331 अंक पर ठैड़ गई वहीं अगर निफ्टी की बात करें तो यह 288 अंक लुढग कर 17,604 अंक इस तर पर बंद हुआ जिसमें निवसको के 11,00,00,00 करोर रुपए डूब गया है बता दे कि मिली जानकारी के अनुसार गिरावट की बड़ी वजह हिदन बर्ग रिसर्च की रिपोर्ट है इंस्टाग्राम डीपी के लिए आया कमाल का फीचर मेटा ने इंस्टाग्राम में यूजर्स के लिए एक कमाल का अपडेट पेश किया है जिसके तहत यूजर अपनी डीपी को फोटो और डीजिटल अफ़टार के रूप में सोकेश कर पाएंगे इसके लिए आपको सबसे पहले इंस्टाग्राम ओपन करना होगा इसके बाद अपनी प्रोफाइल पिक्चर पर टैप करना होगा यहां आपको एडिट प्रोफाइल का ओप्शन दिखेगा जिस पर टैप करे और फिर क्रेट अफ़टार पर क्लिक करे इस तरह अपने बनाने की जरूरत नहीं है क्योंकि दोनों की पैरेंट कम्पनी एक ही है अगर आपने इंस्टाग्राम फेस्बुक से लिंक किया है तो आपको फेस्बुक वाला अपतार यहां दिखने लगेगा पठान की सक्सेस पर सारुख खान की फैमली ने दिया ऐसा रियाक्शन सारुख खान के फिल्म पठान ने इतने विवादों के बीच घिरे होने के बाद भी सफलता पाली है बता दे किस फिल्म से सारुख खान का बिग कमबैक माना जा रहा है मालूमों कि पठान फिल्म 25 जन साथ ही गौरी खान के दोरा फिल्म की सफलता पर एक पार्टी का भी आयोजन किया गया था जिसमें कहीं बॉलिवोर्ड सितारों ने दस्तक दिये मैं इस फिल्म पर सारु खान के बच्चों ने अपनी प्रतिक्रिया देते वे अपना एक्स्पीरियंस से अरकिया और आर्या सुहाना इस मौके पर बेहत खुश नजर आएं इसके साथ ही बरते हाज के सवाल की और आज का सवाल है आपके नुसार परिच्चा के दोरान चात्रों में होने वाल स्ट्रस को कम करने के लिए अविवाब को की ओर से क्या कदम उठाया जाना चाहिए आप अपना जवाब हमें मारी कमन शक्षिन में लिखकर जरूर बताए आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे बिहारी न्यूस और साथ ही अगर आप YouTube से देख रहे हैं तो जान को सब्सक्राइब करना और अगर आप Facebook से देख रहे हैं तो पेस को follow करना ना भूले धन्यवाद